हलो अच्छो कैसे स्टड़ी चल रही है आप लोगों की इंफोर्ट कीजिए कमेंट्स द्वारा और मेरी वीडियो आपको कैसी लग रहे हैं कमेंट्स द्वारा बताईएगा कुछ कमी अगर मेरे अंगर देखाईते रहे हैं तो भाई उसे भी तो बताईएगा आप दिल में ह नहीं देरी जालेगा कि आप क्या चाहते हैं मेरे से तो देखें श्रूएंट्स पर्टिकूलर इंट्रीगरान का रूल छोल लेकर क्या आया हो कि इसमें क्या होगा इंट्वास पर्टिकूलर इंट्रीगर्ण जो होगा वह किस तरीके से होगा बन अपन si of the e to the power a x into phi of x, तो यह phi of x हमारे पास में जितने भी टाइप्स अभी तक पढ़ाए गए हैं, फर्स्ट टाइप, सेकंड टाइप, थर्ड टाइप, उन में से किसी की भी वैल्यू यहां पर हो सकती है, जैसे फर्स्ट टाइप था, फर्स्ट टाइप थो हमारे पास में था, फर्स्ट टाइप थो हमारे पास में था, साइन a x या कॉस a x अपान f of b, इस तरीके का पाटिकुला इंदिगा था, तो phi of x के स्थान पार यह हो यह हो, तो और इट जावर a x मी हो, तब हम, क्या करेंगे, जो f of b है, उसमें d को रिप्लेस कर देंगे, d प्लस a से, तो यह सेकिंड टाइप का, तो phi of x हो सकता है, तो phi of x यहां पर हमारे पास में, sin a x या कॉस a x हो सकता है, अब, फर ताइम में sin x क्या हो सकता है, phi of x हो सकता है, x to the power n हो सकता है, तो sin x to the power n upon f of b, इस्टाइप का हो सकता, तो e to the power a x से लगा होगा, साथ में, e to the power a x लगा होगा, साथ होगा, और phi of x यहां पर e to the power a x लगा होगा, और phi of x यह स्थान पर यह है, तो particular integral, कैसे find out करेंगे, तो देखें, यह सेकिंड टाइप का phi of x हो गया, और यहां पर यह ठाइप का phi of x हो गया, तो हम, उस case में, d को replace कर देगे, d plus a से, एक question लेते हैं, और फिर हम आपको बताते हैं कि कहना क्या चाह रहे हैं, question है, solve d square minus 4d plus 4, y equal to x cube e to the power to x, यह question है, तो देखें students किसे solve करते हैं, given that, given क्या है experience, d square minus 4d plus 4 of y equal to x cube e to the power to x, अब, augular equation लिकारते हैं, इसकी, augular equation is, augular equation find out करते हैं, बी को m से replace कर देखें हैं, तो m square minus 4m plus 4, equal to zero put कर देखें, अब 4 के ऐसे factor करेंगे, कि हमारे पास में sum 4 आजाई, तो m, यह, m square, और यह, experience क्या है, m minus 2 to the power 2 है, equal to zero, तो इस प्रकार से हमें, m के दो roots हो गए, 2, 2, तो यह दो roots हमें, क्या हो गए, m के graph हो गए, आज़ा हम इस देखें, complementary function निकालते हैं, जब roots identification, m1 और m2 जो root identification है, m1 की भी value m है, m2 की value m है, तो c1 e to the power, sorry, c1 plus c2 x e to the power mx, यह complementary function होगा, तो complementary function क्या हो गया, c1 plus c2 x e to the power mx, m क्या है, 2, 2 x, यह complementary function find out कर लिया, हमने हैं, अब complementary functions find out कोने के बाद, particular integral find out करें, particular integral, particular integral में, 1 upon f of d, और students, यहां पर p of x होता है, p of x क्या है, यह, x3 e to the power 2 x, यह से, e to the power 2 x, यह से, e to the power 2 x, 1 upon f of t, x q, यह देखें, इस type का है, e to the power 2 x, बना कोन f d of x q, इसमें क्या करें, f of d, f of d क्या है हमारे पास में, f of d is, this one, minus 4 d, plus 4, यह f of d है, f of d में क्या करेंगे, students, जब अगर इस तरीक क्या में लेगा, तो उसे ही करते हैं, फिर, मैंने कहा, e to the power x, 1 upon f of d को रिप्लेश कर देते हैं, d plus a से, a क्या है, coefficient of x, x of coefficient क्या है, a, यहां x of coefficient क्या है, 2, तो d plus 2, whole square, minus 4, d को replace कर रहें, d plus 2, plus 4, आगे सिंप्लिभाई करते हैं, e to the power 2x, 1 upon, बेक टोकन कर दें, d square plus 4, plus 4d, minus 4d, minus 8, plus 4, x cube, अब इस्टुनेंस आगे सकते हैं, particular integral, equal to, e to the power 2x, यह क्या चलदा है, देखें, 4d से, यह 4d, cancel out, 4 plus 4, 8, और यह minus t, तो यह बन अपन, d square, और यह x cube, अब आगे देखते हैं, e to the power 2x, 1 upon d, 1 upon d, x cube, और 1 upon d, 1 upon d, represent करते हैं, integration को, with respect to x, तो 1 upon d, x cube, तो integration of x cube, with respect to x, चाख हो जाएगा, e to the power 2x, 1 upon d, यह वाला, और यह हो गया, x to the power 4 upon 4, क्योंकि, integration of x to the power n, with respect to x, x to the power n, plus 1 upon, n plus 1, यह हो गया, अब यह स्टुनें से से, फिर से, integrate करते, e to the power 2x, into, 1 upon 4, तो यह, और x to the power 4 का integration, हो, x to the power 5 upon 5, यह पर्टिकुलर इंटेरल की, तो इस बें से, पर्टिकुलर इंटेरल, क्या है, पर्टिकुलर इंटेरल, पर्टिकुलर इंटेरल, इकोल तो, 1 upon 20, 1 upon 20, u to the power 2x, to f to the power 5, यह पर्टिकुलर इंटेरल आ गया, तो इस्टुएंट्स अब चाह करते हैं, सलूशन लिखाते हैं, सलूशन, y इकल टो, क्म्प्लिमेंटरी फंक्शन, पिलास पर्टिकुलर इंटेरल, तो देखें इस्टुएंट्स क्म्प्लिमेंटरी फंक्शन, क्म्प्लिमेंटरी फंक्शन, इस्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश्टिश् पॉन्टी एक्स एक्स तो यह एस्ट्राइंस सलुशन आगया है अगर यह वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करना नहीं मुलना है शेयर दमा दमा के कीजिएगा जितने भी लोगों को सेयर कर सकते हैं यह वीडियो शेयर कीजिएगा और अगर अभी तक मुने चै सब्सक्राइब और बैल आइकन प्रेश करना नहीं मुलना ताकि हर अप्लोडेट वीडियो का नोटिफेकेशन आप तक पहले पहुंच सके और मेरे लिए एक मोटिवेशन प्राफ्ट हो कि मेरे श्बंस मेरी वीडियो को लाइक कर रहे हैं और मैं और वीडियो मनाने के लि